Hello Students, हम आ चुके हैं एक नई वीडियो के साथ और यहाँ पे आपके लिए लेकर आए हैं BSc 1st year 2nd semester Chemistry के मोस्ट इंपॉर्टेंट नोट्स और जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने अभी तक छः यूनिट्स कंप्लीट करा दिए हैं, विद पीडीएफ भी प्रोवाइड करा दी है। अब हम आ चुके हैं Unit VII पर और इसमें एक चैप्टर है जिसका नाम है बलगतिकी एवं क्रियाविधि का बहुलीकरण। ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लेकर आता हूँ, आज भी लेकर आया हूँ, तो सभी क्वेश्चन फटाफट देख लीजिए, आंसर भी याद कर लीजिए। इसकी पीडीएफ आपको चाहिए तो आपको टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लेना है, वहाँ पे आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। बिना देरी किए मैं क्वेश्चन देख लेता हूँ। मैं एक चीज़ और आपको बता दूँ, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको हर यूनिवर्सिटी से रिलेटेड, हर चैप्टर से रिलेटेड, हर टॉपिक क्लियर कराया जाता है। अभी आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन कंप्लीट करा दिए हैं, सभी क्वेश्चन जो भी आपके फर्स्ट सेमेस्टर से रिलेटेड थे। अब मैं सेकंड सेमेस्टर रिलेटेड आपके लिए वीडियो लेकर आता हूं और इसमें आपको आ, सारे क्वेश्चन सब्जेक्टिव कराए जाते हैं। जो भी स्टूडेंट्स डिमांड करते हैं कि ऑब्जेक्टिव टाइप भी क्वेश्चन कराएं तो मैं अवश्य कराऊंगा, क्योंकि उनसे आपके अति लघुत्तरीय प्रश्न कंफर्म होंगे, जिससे आप आ, कोई भी अति लघुत्तरीय क्वेश्चन आ जाएंगे तो आसानी से कर पाएंगे। और जो भी स्टूडेंट्स की university objective type second semester भी का, सेमेस्टर, 2nd semester का भी पेपर करा रही है तो उनके लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। तो बिना देरी की यहाँ पे शुरू कर लेते हैं। यहाँ पे सभी क्वेश्चन आपके सब्जेक्टिव टाइप होंगे और यहाँ पे इस चैप्टर का पहला क्वेश्चन है पॉलीएक्रिलोनाइट्राइल या ऑर्लॉन, याद रखना, या ऑर्लॉन के बनाने की विधि तथा उपयोग लिखना है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले इसका आंसर लिखना है। तो यहाँ पे जो देख लेते हैं जो स्ट्रक्चर है इसका, जो ऑर्लॉन का, वो इस प्रकार से मैंने बनाया है। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में आया हुआ है। सबसे पहले आपको एक्रिलोनाइट्राइल की क्रिया, या इसे हम बोलते हैं विनाइल साइनाइड भी कहा जाता है, उच्च ताप पर गर्म किया जाता है तो आपका ये ऑर्लॉन बन जाता है। ठीक, तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये स्ट्रक्चर, याद रखना। इसके उपयोग भी आपको यहाँ पे लिख देने। उपयोग क्या होते हैं इसकी रे, इसके रेशों का उपयोग कपड़ा बनाने, कॉलीन एवं कंबलों के उपयोग में किया जाता है, कंबलों के बनाने में उपयोग किया जाता है। तो याद रखना ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार अति दीर्घ सॉरी लघु प्रश्न में ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। ठीक, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर दूसरा है, नायलॉन 66 को आप कैसे प्राप्त करेंगे, अथवा करके क्वेश्चन आ जाता है, कई बार आया है। नायलॉन 6 का निर्माण करने की अति अभिक्रिया लिखिए तथा इसकी योग उपयोगिताएं बताइए। तो ऐसा क्वेश्चन आ जाता है, अथवा करके और भी क्वेश्चन आ जाता है इस प्रकार से। नायलॉन 6 के संश्लेषण की क्रियाविधि तथा उपयोग लिखिए। क्रियाविधि, क्रिया मतलब संश्लेषण की क्रियाविधि मतलब आपको स्ट्रक्चर लिखना है, इसकी कौन सी क्रियाविधि है, संश्लेषण की विधि या क्रियाविधि क्या है, आपको इसका स्ट्रक्चर लिखना है, किस प्रकार से ये बनाई जाती है। ठीक, और यहाँ पे आपको उपयोग भी लिखने हैं। तो यहाँ पे देख लेते हैं जो आपका पॉलीएमाइड है, ये हेडिंग डालनी है। पॉलीएमाइड क्या है, देखिए ये इन्हें सामान्य नायलॉन भी कहते हैं, इसलिए आपको ये हेडिंग डालनी है पॉलीएमाइड। ये क्या होते हैं, सामान्य नायलॉन भी होते हैं। इनकी बहुली बहुल की श्रृंखला में पेप्टाइड बंध होते हैं।
अनेक प्रकार के पॉलीएमाइड विभिन्न एम डाई एमीन एवं डाई कार्बोक्सिलिक अम्ल को गर्म करके प्राप्त किए जाते हैं। तो ये आपका इतनी थोड़ा सा आपको लिखना है इसके बाद, और इसके बाद आपको हेडिंग डालनी नायलॉन सिक्स कॉमा सिक्स। ये क्या है, देखिए ये क्या है, एक संघनन सह बहुलक एवं ताप सुघट्य है। कई बार ये क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है, इसलिए आप इसे भी याद कर लीजिए। मैं वही क्वेश्चन लेकर आता हूँ जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए है। अगर मैं सभी क्वेश्चन लेके आऊँगा उस चैप्टर के तो वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी और आपको याद करने में भी कठिनाई होगी, बहुत सारे क्वेश्चन निकल के आते हैं। तो इसलिए मैं वो क्वेश्चन लाता हूँ जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक, यहाँ पे इसके आपको गुण और उपयोग लिख देने, गुण क्या उपयोग यहाँ पे आप देख लीजिए। तो यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट है नायलॉन सिक्स के बारे में आपको लिखेंगे। नायलॉन सिक्स यह एक संघनन एवं ताप सुघट्ट बहुलक है। ठीक, तो यहाँ पे बहुलक का निर्माण यानी नायलॉन के बहुलक का निर्माण यहाँ पे आप लिख सकते हैं, नायलॉन सिक्स के बहुलक का निर्माण भी लिख सकते हैं आप। तो यह बहुलक का निर्माण ही आप लिख दीजिए। इसके बारे में आप लिखने के बाद आपको ये स्ट्रक्चर बना देना है और यहाँ पे आपका ये नायलॉन सिक्स प्राप्त हो जाता है। ठीक, यहाँ पे ठीक आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपको इसके उपयोग भी लिख देने हैं। इसका उपयोग टायर की टायर के धागों, कपड़ा एवं रस्सी बनाने में किया जाता है। ठीक, नेक्स्ट है क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ देख लेते हैं। टेरिलीन का संश्लेषण व उपयोग लिखिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में आया है। टेरिलीन का संश्लेषण व उपयोग लिखिए। तो यहाँ पे आप रखना टेरिलीन। ठीक, तो आपको टेरिलीन के बारे में थोड़ा लिखना है और उसके बाद आपको टेरिलीन का जो बहुलक का, टेरिलीन के बहुलक का निर्माण यानी आयोडीन डालने के बाद आपको ये स्ट्रक्चर बना देना है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो आपको स्ट्रक्चर बना देना है, ये आपका प्राप्त हो जाएगा टेरिलीन का जो बहुलक है। ठीक, इसका उपयोग आपको लिख देना है। उपयोग क्या है, मजबूत रेशे बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है, चुंबकीय रिकॉर्डिंग टैप बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है, जमे खाद्य पदार्थों की पैकिंग में होता है, फ्रीजिंग फूड्स हैं। ठीक, और यहाँ पे आपका फोर्थ है नाव के फॉल बनाने में। तो यहाँ पे आपके उपयोग भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिए। इसी टाइप से मैंने लिख दिए हैं, आपको याद हो जाएंगे। ठीक, नेक्स्ट चलते हैं आगे। यहाँ पे जो है बहुलीकरण एवं बहुलीकरण बहुलीकरण पर टिप्पणी लिखिए। तो ये आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, इसे याद कर लीजिए। बहुलीकरण क्या है तो इसके बारे में आपको कुछ लिखना है। ये जो मैंने आपको लिखा है इसको आप नोट कर लीजिए। ठीक, आगे चलते हैं। इतना लिखने के बाद आपको इसके बाद एग्जाम्पल लिख देना है। ठीक है, आपको टिप्पणी में थोड़ा बहुत लिख देना होता है। ठीक, यहाँ पे आपको उदाहरण लिख देना है, इसका जो आपका बहुलक प्राप्त हो जाएगा। आगे चलते हैं, यहाँ पे इसके प्रकार भी लिख दीजिए। आप नहीं लिखना चाहते तो नहीं लिखिए, क्योंकि इसमें आपको टिप्पणी पूछा है, जितना आपको याद है उतना लिख दीजिए। जैसे आपको ये क्वेश्चन जो आपको बहुलीकरण पर टिप्पणी लिखी है तथा उसके प्रकारों पर वर्गीकरण, उनके प्रकारों को विस्तार से समझाइए, ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो ये दीर्घ उत्तरीय प्रश्न हो जाता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन अगर ये आता है आपके लघु उत्तरीय प्रश्न में तो आपको इतना ही लिखना है। आप प्रकार भी लिख सकते हैं, जैसे बहुलीकरण के निम्न प्रकार हैं, संघनन है, योगात्मक है, इसके प्रकार हैं।
तो अब इनको भी लिख दीजिए। ठीक, आगे चलते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव आ जाता है और इसको भी देख लेते हैं। यहाँ पूछा है कि निम्नलिखित के बनाने की विधि तथा उपयोग लिखिए। तो ये जो आपका यहाँ पे तीन पॉइंट दिए हैं, टेफ्लॉन, पॉलिस्टर और एस्ट्राइन, एस्टायरन। एस्टायरन तो यहाँ पे तीनों के बारे में आपको क्या बनाने की विधि लिखना है, ठीक, संश्लेषण तो और इसके उपयोग लिखने। तो यहाँ पे पहला देख लेते हैं टेफ्लॉन। टेफ्लॉन के बारे में क्या लिखना है, तो थोड़ी सी इसके बारे में डिटेल लिखनी है। टेफ्लॉन क्या है, टेफ्लॉन जो बनाने की विधि है वही मैंने यहाँ लिख दी है, जो इस प्रकार से स्ट्रक्चर बनाया है। देखिए टेफ्लॉन को टेट्राफ्लोरोएथिलीन, टेट्राफ्लोरोएथिलीन में बहुलीकरण से प्राप्त किया जाता है। तो ये क्वेश्चन आया है, ठीक है। तो यहाँ पे इतना टेफ्लॉन के बारे में लिखने के बाद ही आपको स्ट्रक्चर लिख देना है। तो यहाँ से आपका क्या प्राप्त हो जाएगा, टेफ्लॉन। इसे हम रासायनिक नाम से भी जानते हैं, पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन। इसका उपयोग लिख देना। उपयोग किसमें इसका किया जाता है, इसका उपयोग धातु के ऊपर कोटिंग करने में होता है, कोटिंग, ठीक। यहाँ पे आ जाता है पॉलिस्टर। जो आपका पॉलिस्टर होता है इसका दूसरा नाम एरिलीन भी होता है। क्या होता है, एरिलीन। जो अभी मैंने आपको बताया था पॉलिस्टर, जो आपका स्ट्रक्चर है, जो आपको अभी मैंने क्वेश्चन नंबर थ्री में बताया था, अभी मैं आपको दिखा दूँ क्वेश्चन। और इसका जो स्ट्रक्चर है टेरिलीन, ये जो स्ट्रक्चर टेरिलीन जो का बहुलक का जो स्ट्रक्चर है जो, और अभी मैंने आपको बताया वो सेम स्ट्रक्चर होता है। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन याद करेंगे तो आपके दो क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक। तो मैंने अभी जो आपको बताया टेरिलीन वो पॉलिस्टर सेम स्ट्रक्चर होता है, मैंने टेफ्लॉन बता दी, ये आपका पॉलिस्टर, और यहाँ पे आपका जो स्ट्रक्चर है वो सेम होगा। यहाँ पे देखिए जो स्ट्रक्चर सेम बन गया, तो एक क्वेश्चन याद कीजिए, दो यहाँ पे आपको टेरिलीन और पॉलिस्टर सेम है, तो इसलिए आप इसे याद कर लीजिए। इसके बारे में थोड़ा लिखें पॉलिस्टर के बारे में, और यहाँ पे आपको स्ट्रक्चर बना देना है। ये आपका था क्रियाविधि, और इसके बाद आपको उपयोग लिख देने हैं, ठीक। दो पॉइंट क्लियर हो गए। तीसरा पॉइंट था हमारा स्टायरन। स्टायरन को स्टायरिन भी पढ़ा जाता है। जो भी इंग्लिश के माध्यम से आ, हिंदी में लिखते हैं वो रासायनिक नाम होते हैं, कुछ अलग प्रकार से होते हैं। हिंदी में उनका कन्वर्टेशन कभी मात्रा होती है कभी नहीं होती है, ऐसा नाम हो जाते हैं, ठीक। तो यहाँ पे आपको ये स्ट्रक्चर बना देना है। स्ट्रक्चर बनाएंगे इसका हो जाएगा आपका, यहाँ पे प्राप्त हो जाएगा स्टायरन या स्टायरिन, ठीक। तो यहाँ पे आपका हाइड्रोजन भी निकल जाएगा। ये यहाँ पे आप क्लियर कराएंगे। देखिए यहाँ बेंजीन की रिंग है, ये एथिलीन है, ठीक। ठीक, यहाँ पे आपका स्ट्रक्चर बनाने के बाद यहाँ पे आपको उपयोग लिख देने हैं। उपयोग क्या है वो भी आप देख लीजिए। गर्म पेय पदार्थों के प्यालों के बनाने में किया जाता है। घरेलू सामान जैसे कंघे, रेडियो व टेलीविज़न व कैबिनेट टॉप टाइल्स आदि के बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है। तो ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो मैं आपके लिए लेकर आया था। इसकी पीडीएफ यदि आपको चाहिए तो पीडीएफ के लिए आपको टेलीग्राम ज्वाइन करना होगा, वहाँ पे आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए, क्योंकि ये आपके BSc 2nd semester से रिलेटेड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, इसलिए आप इन्हें याद कर लीजिए। मैं Unit VII पर पहुंच चुका हूं और यहाँ पे आपकी लास्ट यूनिट बची है यूनिट नंबर एट। तो यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट करा दी। इसके बाद मैं आपके लिए ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन लेके आऊँगा। ज़रूर वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।